आज का हमारा विषय है Gupt vakatak संबंध। देखिए इसके मैटर बहुत जगह पे नहीं मिलेंगे, ठीक है, लेकिन जो भी मिलते हैं थोड़ा सा आगे पीछे है, लेकिन हम उम्मीद करेंगे कि जितने भी फैक्ट हैं उसको इसके अंतर्गत कवर किया जाए, ठीक है। तो चलते हैं, क्लास को आगे बढ़ाते हैं। देखिए अब दोनों राजवंश के बारे में थोड़ी सी संक्षिप्त जानकारी देनी पड़ेगी आपको। देखिए गुप्त साम्राज्य की नींव तीसरी शताब्दी के चौथे दशक में महाराज श्री गुप्त के द्वारा कौशाम्बी में रखी गई थी और गुप्त वंश का प्रारंभिक राज्य आधुनिक उत्तर प्रदेश बिहार के क्षेत्रों में फैला हुआ था, जिसकी राजधानी कहाँ थी? पुष्पपुर यानी पाटलिपुत्र थी। गुप्त साम्राज्य की वास्तविक संस्थापक महाराजा धीराज चंद्रगुप्त प्रथम को माना जाता है, लेकिन गुप्त वंश के साम्राज्य को संवर्धन विस्तार का कार्य महाराजा धीराज समुद्रगुप्त के द्वारा किया गया। देखिए ये बात मैं हमेशा बोला हूँ, हर भूमिका में बोला हूँ, लेकिन गुप्त साम्राज्य के देखिए इस वंश के प्रमुख शासकों में चंद्रगुप्त प्रथम, समुद्रगुप्त, चंद्रगुप्त vikramaditya, कुमारगुप्त, skandgupt vikramaditya का विशेष रूप से नाम लिया जाता है या उल्लेखनीय है। गुप्त राजवंश के शासक वैष्णव धर्मावलंबी थे और यही कारण था इनका राजचिन्ह क्या था? गरुड़ था और इनकी उपाधि क्या थी? परम भागवत। तो जिस समय उत्तरी भारत में गुप्त वंश सार्वभौम स्थिति को प्राप्त करने में लगा हुआ था, उसी समय दक्षिणापथ की राजनीति में एक प्रबल शक्ति के रूप में वाकाटक वंश का उदय हुआ। वाकाटकों की गणना दक्षिणापथ की सर्वाधिक महत्वपूर्ण और सबल शक्ति के रूप में की जाती थी। वाकाटकों तथा गुप्तों की समृद्ध शक्ति के कारण ही शकों का विनाश संभव हो पाया था और यह दोनों राजवंशों के पारस्परिक संबंधों पर भी प्रकाश डाला जाएगा। वाकाटकों तथा गुप्तों के प्रारंभिक संबंधों के विषय में लेकर विद्वानों मतभेद है। इतिहासकार एस के आयंगर और के पी जायसवाल की धारणा है कि दोनों राजवंशों का प्रारंभिक संबंध शत्रुतापूर्ण थे, ठीक है ना। अगर हम बात करें वाकाटक राजवंश की, तो इसकी स्थापना Vindhyashakti के द्वारा 255 ईस्वी में विंध्य क्षेत्र में किया स्थापित किया गया था। इसकी राजधानी पुरिका यानी बरार का जो क्षेत्र और बिलसा बिलसा के क्षेत्र थी, ठीक है ना। और इसके प्रमुख शासकों में Prawarsen pratham, ठीक है ना, Prawarsen dwitiya, हर्षसेन इत्यादि का उल्लेख किया जा सकता है और Narendrasen का भी आप नाम ले सकते हैं। चलिए पहला जो है प्रारंभिक जो संबंध था उस पर हम चर्चा करते हैं कि देखो केपी जायसवाल कौमुदी महोत्सव के नाटक के आधार पर यह सिद्ध करने का प्रयास करते हैं कि वस्तुतः वाकाटकों की शक्ति को समुद्रगुप्त ने आघात पहुंचाया, जिससे वह सामंत स्थिति को प्राप्त हुई। देखिए मैं नहीं कह रहा हूं, ये जायसवाल महोदय कह रहे हैं, ठीक है ना। समुद्रगुप्त के पूर्व तो वाकाटकों ने ही गुप्तों को अपने, देखिए समुद्रगुप्त के पहले तो वाकाटकों ने ही गुप्तों को अपने नियंत्रण में रखा था। कौन कह रहा है? जायसवाल जी, ठीक है ना। किसकी वजह से? कौमुदी महोत्सव की वजह से कह रहे हैं। प्रवरसेन ने पाटलिपुत्र पर आक्रमण करके चंडसेन का उन्मूलन कर दिया और चंडसेन के पुत्र तथा उत्तराधिकारी पुत्र समुद्रगुप्त ने गुप्त शक्ति का पुनरुद्धार किया और समुद्रगुप्त द्वारा उन्मूलन वाकाटक नरेश रुद्रसेन था, जिसे प्रयाग प्रशस्ति में रुद्रदेव कहा गया है। ध्यान किया, अभी मैं भी मैं कह रहा हूँ केवल एक अनुमान है, ठीक है ना, पूर्ण रूप से कोई कुछ नहीं कह सकता। वह कौशाम्बी में राज्य कर रहा था। कौन?
वहीं पर युद्ध में समुद्रगुप्त ने उसका विनाश किया था। जायसवाल की धारणा कि इसके पूर्व समुद्रगुप्त भी वाकाटकों का संबंध था। कौन कहता है? केपी जायसवाल। यही कारण कि समुद्रगुप्त में व्याघ्र प्रकार के सिक्कों पर मात्र राजा की उपाधि अंकित मिलता है। अगर हम समीक्षा करें, देखो रुद्रसेन दक्षिणापथ का राजा था, जबकि रुद्रदेव उत्तर भारत का शासक बताया गया है। यदि सचमुच ही समुद्रगुप्त वाकाटक नरेश को परास्त करता तो इसका उल्लेख बड़े गर्व के साथ वो प्रथम आर्यावर्त विजय के दौरान, प्रथम आर्यावर्त या द्वितीय द्वितीय आर्यावर्त विजय के दौरान प्रक्रिया प्रयाग प्रशस्ति में करता है, लेकिन ऐसा नहीं है, ठीक है ना। और आगे हम बात करते हैं, ये केवल एक अनुमान किया जाता है कि यह रुद्रदेव वही रुद्रसेन जो है वही रुद्रदेव रहा होगा, लेकिन वस्तुतः देखा जाए तो वाकाटकों का और गुप्तों के साथ उस तरह के कोई स्पष्ट प्रमाण नहीं मिलते हैं प्रारंभिक संघर्ष के। अब अगला हेडिंग है चंद्रगुप्त द्वितीय द्वारा वाकाटकों के साथ मित्रतापूर्ण संबंध स्थापित करना। देखिए चंद्रगुप्त द्वितीय vikramaditya के काल में हमें गुप्त वाकाटक संबंध में निश्चित जानकारी प्राप्त होती है। क्या कि चंद्रगुप्त एक महान दूरदर्शी सम्राट था। राज्यारोहण के उपरांत उसकी मुख्य समस्या Gujarat और काठियावाड़ के शकों के उन्मूलन की थी। वाकाटकों का राज गुप्त और शक राज के बीच में स्थित होने के कारण भौगोलिक दृष्टि से यह अत्यंत महत्व का था। उत्तर की ओर से शक राज पर आक्रमण करने वाली, ठीक है ना, किसी भी शासक के लिए जीत पाना तब तक संभव नहीं था जब तक वाकाटकों का उसे सक्रिय सहयोग न मिलता, ठीक है ना। इसलिए युद्ध में शकों को पराजित करना एक कठिन कार्य था। अतः चंद्रगुप्त ने स्नेह और सौहार्दपूर्वक अपने पक्ष में करने का प्रयास किया। हम देख चुके हैं कि इसी उद्देश्य से उसने अपनी पुत्री Prabhawatigupta का विवाह वाकाटक नरेश Rudrasen द्वितीय के साथ कर दिया। फलस्वरूप दोनों राजवंश एक दूसरे के निकट संबंधी बन गए। कहते हैं कि विवाह के कुछ समय बाद Rudrasen द्वितीय की मृत्यु हो गई। चूंकि उसके दोनों पुत्र दिवाकर सेन और दामोदर सेन अवयस्क थे, अतः Prabhawatigupta ने ही वाकाटक राज का संभालने का प्रयास किया था। तो Prabhawatigupta का संरक्षण काल 390 से लेकर 410 ईस्वी तक चलता रहा और यह काल वाकाटक गुप्त संबंध का स्वर्ण काल माना जाता है। चंद्रगुप्त ने अपनी विधवा पुत्री के को प्रशासन में पूरा पूरा सहयोग प्रदान किया था और इसकी सहायता प्रकार पा करके Prabhawatigupta ने बड़ी कुशलतापूर्वक राज्य का संचालन किया। संभवतः उसी के काल में चंद्रगुप्त द्वितीय ने Gujarat और काठियावाड़ के शक राज की विजय की थी और इस कार्य में Prabhawatigupta ने अपने पिता की भरपूर सहायता की थी। अब skandgupt के समय में वाकाटकों के साथ संघर्ष देखिए क्या है। देखिए कुमारगुप्त के शासनकाल के दौरान अगर हम बात करें, एक वो भी हेडिंग बन सकती है कुमारगुप्त के शासनकाल के दौरान। तो पहले हम कुमारगुप्त की बात करते हैं, ठीक है ना। तो कुमारगुप्त के शासनकाल की बात करें तो कुमारगुप्त की शादी जो है कदम नरेश की पुत्री के साथ हुआ था। और वहीं प्रवरसेन के लड़के Narendrasen की शादी भी कदम नरेश की लड़की अजित भट्टारका के साथ हुआ था। तो इस प्रकार से वो दोनों एक दूसरे के क्या है, रिश्ते में थे। तो उस वक्त तो मित्रतापूर्ण था, लेकिन skandgupt के समय में आते आते वाकाटकों के साथ उनका क्या हो गया, संघर्ष हो गया skandgupt का। देखिए मालवा पहले गुप्तों के अधिकार में था, इस पर वाकाटकों का अधिकार हो जाने से दोनों राज्यों के बीच में कुछ मनमुटाव सा पैदा हो गया था। Prawarsen द्वितीय के पश्चात उसका पुत्र Narendrasen जब राजा बनता है तो लगभग 440 से लेकर 460 ईस्वी तक शासन करेगा। इस प्रकार से कुमारगुप्त प्रथम और skandgupt दोनों का वो समकालीन था और ऐसा लगता है कि उसके शासनकाल में वाकाटक गुप्त संबंध क्या होते, बिगड़ गए। एक बालाघाट अभिलेख है, ठीक है ना। देखिए Narendrasen एक महत्वाकांक्षी शासक था, उसने नलवंशी शासक भवदत्त वर्मा की उत्तराधिकारी को परास्त करके अपने वंश की विरुद्ध प्रतिष्ठा को फिर से पुनरुद्धार किया। इस समय गुप्त वंश की स्थिति भी pushyamitra ओं के आक्रमण के कारण संकटग्रस्त थी। कुमारगुप्त के पश्चात कुम समाज में अराजकता फैल गई थी और इसी का लाभ उठाते हुए Narendrasen ने मालवा, मेकल छत्तीसगढ़ और कोसल, ये देखिए मेकल कोसल जो है नर्मदा नदी घाटी और छत्तीसगढ़ वाला इलाका है, पर अधिकार जमा लिया था। इसकी पुष्टि कहाँ से होती है, बालाघाट अभिलेख से। लेकिन skandgupt ने शीघ्र ही अपनी स्थिति सुदृढ़ किया और इन प्रदेशों पर अपना अधिकार स्थापित कर लिया और उसकी विजयों ने Narendrasen की राजनीतिक महत्वाकांक्षा पर पानी फेर दिया और Narendrasen का पुत्र और उत्तराधिकारी बाद में पृथ्वी सेन हुआ और इसी बालाघाट से उस उस आ, उस Narendrasen के अधिकार की पुष्टि वो करता है, जिसे बाद में skandgupt के द्वारा फिर से हासिल कर लिया जाता है। फिर हम देखते हैं कि बाद के समय में वह स्थिति नहीं रह जाती है, धीरे धीरे गुप्तों का पराभव होने लगता है और मालवा के क्षेत्र पर आप भानुगुप्त को शासन करते हुए पाते हैं, ठीक है ना, जिस समय होणु का आक्रमण हुआ तोरमाण का। लेकिन कालांतर में हर्षसेन के समय में यह मालवा क्षेत्र फिर से वाकाटकों के अधीन चला गया। इस प्रकार से अगर हम निष्कर्ष देखें तो उसके और उत्तराधिकारियों के, के बीच में वाकाटक वाकाटक गुप्त संबंधों के विषय में हमें अधिक कुछ जानकारी नहीं पता चलती है, ठीक है ना। ऐसा लगता है कि इस समय तक दोनों राजवंश अपनी अपनी आंतरिक समस्याओं से काफ़ी उलझ गए थे, यानी skandgupt समय तक के बाद कोई जानकारी नहीं है। इस कारण से वो परस्पर उदासीन हो गए। क्रमशः दोनों राजवंशों की शक्ति का ह्रास हो गया। बाद में हरिषेण के समय में मालवा का क्षेत्र उनके अधीन आ चुका था, ठीक है ना, इसलिए वाकाटकों का प्रभुत्व बाद में बना रहा, लेकिन गुप्तों का 550 ईस्वी के बाद क्या हो गया था, पूरी तरह से पराभव हो जाता है। तो ये आपका टॉपिक।